Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, persistent systems की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे guys audited financial result out हो चुका है और अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो कंसोलिडेटेड और स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुकी है। साथ में कंपनी का फाइनल डिविडेंड और एक स्पेशल डिविडेंड भी यहाँ पे रिकमेंड किया गया, जो कि final dividend thirteen rupees per equity share का और स्पेशल डिविडेंड कंपनी जो दे रही है ten rupees per equity share का, मतलब total company twenty two rupees per equity share के डिविडेंड कंपनी देगी, जिसका अप्रूवल जो होगा एनुअल जनरल मीटिंग में की जाएगी। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे, जो कि गाइज आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स आपको शो कर रहा होगा और मिलियंस में नंबर्स दिए गए। इनकम की अगर बात करें twenty two hundred sixty three crore का इनकम है, जबकि पिछले क्वार्टर में twenty two hundred two crore का इनकम था और मार्च 22 क्वार्टर में 1679 करोड़ का इनकम था। इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एवरेज ग्रोथ हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 1922 करोड़ का पिछले क्वार्टर में 1849 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1412 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस अगर देखिएगा तो बहुत ही ज़्यादा हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जिसकी वजह से प्रॉफिट में गिरावट आने की उम्मीद है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ही डाउन है। लेकिन यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट देखें, ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें, 340 करोड़ का पिछले क्वार्टर में 352 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 267 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि मैंने भी बताया कि एक्सपेंसेस ज़्यादा हुआ है, जिसकी वजह से ऑपरेटिंग प्रॉफिट में गिरावट आई क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। अगर हम यहाँ पे देखेंगे गाइस तो यहाँ पे लेकिन नेट प्रॉफिट में तेजी है। इसका सबसे बड़ा रीज़न है गाइस कंपनी का, यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे प्रोविजंस, जो कि पिछले क्वार्टर में कंपनी को two hundred sorry twenty nine crore का प्रोविजंस पे करना पड़ा, जिसके कारण कंपनी के प्रॉफिट्स में पिछले क्वार्टर में गिरावट आई, लेकिन इस बार वैसा कुछ पे नहीं करना पड़ा। अगर हम लोग नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है यहाँ पे 251 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 237 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 200 करोड़ का प्रॉफिट था। Profit quarter on quarter, year on year दोनों में यहाँ पे तेजी देखने को मिल रही है। ईपीएस की बात करें, यहाँ पे कंपनी का जो ईपीएस है thirty two point six five sorry thirty three point six five rupees का है पिछले क्वार्टर और पिछले साल से यहाँ पे बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो कंपनी का जो रिजल्ट आया है कंसोलिडेटेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी ने पेश किया। अगर हम लोग इसके स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को कवर करें, उससे पहले हम लोग यहाँ पर सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो कंपनी का यहाँ पर जो रेवेन्यू जनरेट हुआ है B F S I, health care and life science, software, high tech and emerging industries, इन तीन तरह जगह से कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ। डेटा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जो कि अच्छी रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिला। अब हम लोग चलते हैं स्टैंडर्ड ऑन फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे।
जो कि गाइस यहाँ मिलियंस में नंबर्स दिए गए। इनकम की बात करें 1494 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1335 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर 1074 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे ते, तेजी देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 1150 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1064 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 815 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी यहाँ पे इंक्रीज किया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर में। कंपनी का इनकम के साथ साथ कंपनी का एक्सपेंस भी इंक्रीज की है। अगर हम लोग प्रॉफिट की बात करें 258 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 182 करोड़ था, मार्च 22 क्वार्टर में 194 करोड़ का प्रॉफिट था। Profit quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस कंपनी के जो निकल के आया है गाइस यहाँ पे अगर देखें 33.81 रुपीज़ का है, पिछले क्वार्टर और पिछले साल से यहाँ पे बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल कंपनी का जो रिजल्ट आया है क्वार्टर ये स्टैंडर्ड है या कंसोलिडेटेड, दोनों के रिजल्ट बहुत ही शानदार कंपनी ने पेश किया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देखने को मिला है। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.